नमस्कार, मैं हूं Sadhna Bharti. जब जब स्वार्थी, अहमवादी, कुटिल व्यक्तित्व रखने वाले लोग किसी समाज या किसी देश में अपना प्रभुत्व कायम करने के मद में चूर होकर विवेक शून्य हो जाते हैं, तब तब समाज और जनता का संतोष उभरता है, तब तब समाज और जनता का संतोष उनके झूठे मुखौटों को नोचता है, उनकी कथनी और करनी की दुमई चाल का पर्दाफाश करता है। और आज वो समय आ गया है। आज से चार वर्ष पूर्व आठ नवंबर 2016 को पीएम मोदी जी ने नोटबंदी का ऐलान किया था और कहा था कि आठ नवंबर 2016 रात बारह बजे पाँच सौ और हजार रुपए के नोट बंद हो जाएंगे। नोटबंदी के बाद भ्रष्टाचार, कालाधन, सीमा पार आतंकवाद, देश में फैली नक्सल समस्याओं पर पूरी तरीके से रोक लग जाएगी, लेकिन आज तक कुछ नहीं हुआ। आज आठ नवंबर 2020 है नरेंद्र मोदी जी, आज नोटबंदी को हुए चार वर्ष बीत गए हैं, लेकिन आज भी ना तो टेरर फंडिंग बंद हुई है, ना काला धन वापस आया है, ना भ्रष्टाचार पर रोक लगी है और ना ही देश में फैली नक्सल समस्या ही समाप्त हुई है, बल्कि आज बेइंतहा बेरोजगारी बढ़ गई है। आज देश में 45 करोड़ देश की आबादी रोजाना मेहनत मजदूरी पर आधारित है, उसकी तो कमर टूट गई है। देश की अर्थव्यवस्था चौपट हो गई है। आज देश नोटबंदी की मोदी मार से कर्रा रहा है। इसके लिए जिम्मेदार कौन है? नरेंद्र मोदी जी। देश की जनता जानती है मोदी जी कि आपने नोटबंदी केवल अपने चंद उद्योगपति दोस्तों की जेबें भरने के लिए करवाई थी। आपको देश की जनता पर बिल्कुल भी दया नहीं आई थी। आपने देश के गरीब, मजदूर, किसान, लाचार माताओं, बहनों, बुजुर्गों की खून पसीने और मेहनत से की गई कमाई को उनकी जेबों से निकलवा कर बैंकों में जमा कराया और बैंकों में जमा हुआ देश की जनता का हजारों करोड़ रुपया आपने सीधे अपनी चंद उद्योगपति दोस्तों की जेबों में पहुंचाया। उस रुपये से आपने भाजपा का पांच सितारा ऑफिस बनवाया, लेकिन आपको देश की बेबस जनता पर जरा भी रहम नहीं आया। नरेंद्र मोदी जी, आपने पचास दिन का समय मांगते हुए कहा था कि मुझे तीस दिसंबर 2016 तक का समय दो मेरे भाई, अगर मेरी कोई कमी रह गई, कोई गलती निकल गई, कोई इरादा गलत निकल गया तो देश की जनता जिस चौराहे पर बोलेगी उस चौराहे पर खड़ा होकर जनता जो सजा देगी उस सजा के भुगतान के लिए मैं तैयार हूं। अरे नरेंद्र मोदी जी, आज सजा का भुगतान तो छोड़ दीजिए, आज चार साल बाद ही सही देश की जनता से नोटबंदी के अपने गलत निर्णय के लिए देश की जनता से माफी मांग लीजिए। हमारे देश के गरीब लोग बहुत भोले हैं मोदी जी, आपको जरूर माफ कर देंगे। जब से नोटबंदी की हुई मार, देश में बढ़ रहा बेरोजगार, किसान कर्ज से है लाचार, अरे बंद करो ये अत्याचार और नोटबंदी के इस गलत निर्णय के लिए देश से माफी मांगो मोदी सरकार।